नमस्कार, रागगिरी वीकेंड इंटरव्यू सीरीज में आपका स्वागत है। हम बात कर रहे हैं कथक नृत्यांगना Saberi से। कल आपने देखा था इस बातचीत का पहला हिस्सा, आज इस बातचीत का दूसरा हिस्सा देखते हैं। मुझे, मुझे एक चीज और बताइए Saberi, जब, जब एक मैं, अ, जब से हम लोगों ने Raaggiri की शुरुआत की सात आठ साल हो गए, और, अ, मतलब बिरजू महाराज जी से लेकर और तमाम कथक कलाकारों से मुलाकात, उनसे बातचीत करना, मैं एज अ आउटसाइडर और एज अ, कह लीजिए कि कथक को की समझ को बहुत थोड़ा बहुत समझने वाला व्यक्ति हूं, बहुत कोई जानकार व्यक्ति नहीं हूं, लेकिन मैं विषय वस्तु में देखता हूं कि एक, एक, एक जनरेशन है जो, अ, जिनके लिए कथक का मतलब भक्ति भाव है या, अ, कृष्ण है या राधा है, ठीक है। और फिर मैं जो इधर की जनरेशन देख रहा हूं, उस जनरेशन में, अ, कथक का मतलब वुमेन एम्पावरमेंट है, कथक का मतलब, अ, अ, सेक्सुअल, अ, हैरेसमेंट पर है, अ, रेप को लेकर है, पर्यावरण को लेकर है, पोल्यूशन को लेकर है। मतलब हर, हम, अ, कथक को कहीं, अब कथक कहीं बंध नहीं रहा है, उसके, उसके विषय वस्तु या उसका जो सब्जेक्ट है वो कहीं से भी जो भी बहुत रेलेवेंट है वो चीजें उसमें आ रही हैं। तो ये, ये क्या उसी जर्नी का हिस्सा है या इसके लिए कुछ अलग से सोचना पड़ता है? कैसे होता है ये सब कुछ? अब
That's a very good question. Uh, इसके बहुत सारे पहलू है एक्चुअली। ये एक मैं इसमें तो आंसर नहीं दे सकती, मैं कोशिश करूंगी, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि whether you are a kathak dancer, whether you are a vocalist, tabla player, जो भी आप करते हैं उसमें खुद का जो एक ओपिनियन होता है ना, वो होना बहुत जरूरी है। अगर आप इसी आर्ट में आप बंधे रह जाएंगे, बंधे रह जाएंगे मतलब ऐसा नहीं है कि आप रियाज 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 मत कीजिए, नहीं, वो तो करना ही चाहिए, that's a part of the art form. लेकिन उसके साथ साथ दुनिया में क्या चल रहा है उससे भी आपको कनेक्शन रखना चाहिए, मुझे लगता है, क्योंकि उससे क्या होता है, आपका जो पर्सनालिटी होता है वो ग्रो होता है। अभी अगर आप उस चीज को अपने डांस में, अपने आर्ट फॉर्म में दिखा सकते हैं, या फिर दिखा, दिखाना भी अगर नहीं हो रहा है लेकिन आप अपने फॉलोअर्स के साथ आप अगर ये डिस्कस कर सकते हैं, ये बहुत बड़ी बात है। तो मुझे जो लगता है, अभी आप जो बोल रहे हैं ना कि वुमेन एम्पावरमेंट एक साइड है और एक साइड है राधा कृष्ण का भक्ति या फिर शिव भक्ति, दुर्गा माँ भक्ति। I, I will tell you something very clearly from my side. I am not a very, I am not a religious person in any sense. मैं बिल्कुल भी नहीं हूँ। एक्चुअली मैं भगवान में विश्वास भी नहीं करती हूँ। In, in my family, both my parents believe in God, and that is fine. I have never been stopped. Uh, they understand me however much they can. I understand <laughs> them however much I can. लेकिन मुझे कभी नहीं लगा कि डांस में कथक में मुझे प्रॉब्लम हो रहा है इस चीज की वजह से। मेरी भक्ति आर्ट फॉर्म के तरफ है, मेरी भक्ति इसमें है कि आप आर्ट फॉर्म का जो ग्रामर है उसके साथ आप, आप छेड़खानी मत कीजिए। That's my point. लेकिन आपकी भक्ति किसी भी तरफ हो सकती है। If your bhakti is towards women empowerment, अगर आपको लगता है कि आप अपने डांस के थ्रू से आप उस, उसके ऊपर कुछ पॉइंट रखना चाहते हैं कि वुमेन, वुमेन का क्या रोल है सोसाइटी में, क्या होना चाहिए, इक्वालिटी क्या चीज है, तो आप उससे भी आपका भक्ति आप कथक के थ्रू से दिखा सकते हैं। और अगर आप भगवान कृष्ण में मानते हैं तो आप उसका भी दिखा सकते हैं। तो अभी हम we are in that generation and we are lucky कि हम डांस के थ्रू से कुछ भी दिखा सकते हैं, और कुछ भी दिखा सकते हैं is a very good, very positive thing. But what I want to add here is that जो एक और चीज होना चाहिए इसके साथ साथ वो है staying true to the grammar of the art form. अगर आप कथक कर रहे हैं और वो आप एक, आ, मैं ये पहले भी बोल चुक, चुकी हूँ बहुत सारे जगह पे, लेकिन अगर आप कथक कर रहे हैं, कथक मूव्स कर रहे हैं, they call them kathak moves nowadays, और आप ये कर रहे हैं ऑन अ बॉलीवुड सॉन्ग और आप, आप उसको कथक लेबल कर रहे हैं, वो बात गलत है, क्योंकि उसको हम कथक नहीं बोलते हैं। Kathak is not just this, सिर्फ आपने इतना कर लिया, थोड़ा घूम लिया, इसको कथक नहीं बोलते हैं। Kathak is a full repertoire, Kathak is has its own grammar. अगर कोई आदमी हेलो बोल लेता है इंग्लिश में, इसका मतलब ये नहीं कि उनको इंग्लिश आता है, है ना। अगर हिंदी में कोई नमस्ते बोल लेता है, इसका मतलब ये नहीं है कि उनको हिंदी आता है, उनको पूरा ग्रामर आना चाहिए, फिर हम बोल सकते हैं कि उनको हिंदी आता है या उनको इंग्लिश आता है। वैसे ही कथक भी वैस, वैसा ही है। अगर आपको पूरा ग्रामर नहीं आता है तो आप उसके थ्रू थ्रू से कुछ भी आप प्रोजेक्ट नहीं कर सकते। तो before projecting a message you first have to learn the grammar of the art form in its full. फिर आप उससे चाहे भगवान श्री कृष्ण का स्टोरी बोलिए या फिर आप उससे वुमेन एम्पावरमेंट का स्टोरी बोलिए, कुछ भी, there should be no difference. Um, तो मुझे ऐसा लगता है कि आप मैसेज तो दे ही सकते हैं, लेकिन उससे पहले ग्रामर जो है उसको स्ट्रांग बनाना बहुत जरूरी है।
मैं इसी सवाल का पार्ट टू पूछता हूं आपसे।
हाँ, बोलिए।
एक, एक बंदिश है जो परंपरागत चली आ रही है, कृष्ण की है, किसी भक्ति की है, कोई भी एक बंदिश है मान लेते हैं, और एक आपने एक नया कुछ कॉन्सेप्ट डेवलप किया जहां पर आप वुमेन एम्पावरमेंट की बात कर रहे हैं या इक्वलिटी की बात कर रहे हैं या कोई भी लेट्स से एनवायरनमेंट की बात कर रहे हैं, किसी भी चीज की बात कर रहे हैं, ग्रामर है आपके पास, इसमें भी कोई दो राय नहीं है।
हम्म।
लेकिन ये जो दूसरा पक्ष है, ये जो वुमेन इक्वालिटी की बात है या पोल्यूशन की बात है, एनवायरनमेंट की बात है, जब इसको आप कॉन्सेप्ट के तौर पर डेवलप करते हैं तो क्या ये वो भक्ति और उन सारी चीजों से बहुत कठिन है, या चूंकि ग्रामर आती है इसलिए ये भी आसानी से हो जाता है?
Uh, this is uh, again a very difficult question. Good, great question. Uh, it's it's making me think, which is really good. Um, मुझे क्या लगता है कि ग्रामर का भी दो साइड होता है। एक होता है आपका टेक्निकल साइड, जो तत्कार, चक्कर, कॉम्पोजिशन, परिमिल्लू, तोड़ा, चक्रदार, ये सब एक साइड है। एक साइड होता है एक्सप्रेशन, भाव का जो ग्रामर होता है। Now historically we have followed stories of Bhagwan Shri Krishna, stories of Shiva, stories of Durga um, in Kathak. Those are the texts that we have, and Thumris also. तो पिया, पिया से दूर होना, ये ये जो कॉन्सेप्ट होता है प्यार और प्रेम, इस सब का। लेकिन अभी क्या हो गया है कि बहुत सारे लोग हैं, जैसे मे, मेरी तरह जो लोग हैं ना, जिनमें इतना भक्ति भाव मुझ में कैसे आएगा, मैं उतना विश्वास ही नहीं करती जो होता है मेरा जो पर्सनल, ये आप कथक छोड़ दिया, अगर मैं kathak dancer भी नहीं होती, ठीक है, मैं इंडियन होके भी मैं I I don't relate with Lord Krishna very much, ठीक है, तो मैं जिससे रिलेट करती हूँ, which could be the woman empowerment और the the environment, like you're saying climate change, उससे ग्रामर अगर मुझे अगर भाव का ग्रामर अगर आता है, I it should be as easy for me. It should be. I I believe that. That's my personal thing. क्योंकि आप देखिए जो रस होता है, श्रृंगार रस होता है, there there are so many emotions, anger, laughter, confusion, guilt, श्रृंगार, ये सब होता है। ये सब आप वुमेन uh, एम्पावरमेंट भी में भी दिखा सकते हैं। एक्चुअली आप ये सब उसमें भी अगर आप खुद का स्टोरी बनाएंगे उसमें भी आप दिखा सकते हैं, एंगर दिखा सकते हैं। Through the climate change and the current situation with climate change आप एंगर दिखा सकते हैं। थ्रू the women empowerment आप श्रृंगार दिखा सकते हैं। तो बहुत कुछ के थ्रू आप ये सब जो आप ग्रामर में सीखते हैं ना, वो उसमें भी आप दिखा सकते हैं। It's not necessary कि आप भक्ति भाव से ही दिखाएं, भक्ति भाव भी आप क्लाइमेट चेंज के थ्रू से दिखा सकते हैं कि आपका भक्ति is towards mother earth rather than Lord Krishna, ये भी हो सकता है। तो मुझे लगता है अगर आप कत, अगर आपने कथक सीखा है as much as you can with all your dedication, you can use all that grammar, all that talim, all that technical prowess, all that bhav uh, in other topics also of your choice. That's what I think.
अब हम लोगों ने एक आपकी क्लिप देखी थी और वो क्लिप दरअसल हमने नहीं देखी थी अब तक, तो वो मेरे ख्याल से कई लाख लोग उस क्लिप को देख चुके हैं, जहां आप और आपके पिता तबला वादक पंडित राजकुमार मिश्र जी की एक बड़ी शानदार सी जुगलबंदी चल रही है और मेरे ख्याल से आप कथक के बोल बोल रही हैं और पंडित जी तबले के बोल बोल रही हैं। तो वो क्लिप बनी कैसे थी और दरअसल उस क्लिप में है क्या, थोड़ा सा उसका ग्रामर बताइए, उसका डिटेल बताइए और वो क्लिप दिखाइए भी।
जी बिल्कुल। अ, उस क्लिप में एक्चुअली मैं ऐसे ही घर पे रियाज कर रही थी और रियाज करने के बाद हम दोनों ने डिसाइड किया कि चलो कुछ करते हैं, ऐसे ही इम्प्रोवाइज करेंगे। तो 11 मात्रे के ऊपर हम लोगों ने सोचा कि हम क्या करेंगे, हम दोनों वील टेक टर्न्स, दोनों टर्न्स लेंगे, एक एक आवर्तन पे हम इम्प्रोवाइज करेंगे। जो भी बानी आता है, कथक का बानी या फिर तबले का बोल, जो भी आता है उसके ऊपर ही हम इम्प्रोवाइज करेंगे और सम पे आएंगे और वहां से अगला आदमी वहां से दे कैरी ऑन। तो हमने सोचा था कि एक और बहुत actually there was a fun concept in that कि हम वो नगमा गाएंगे। So when my dad is saying the bols, he is improvising, मैं वो नगमा गाऊंगी और मैं जब बोल रही होंगी तो बाबा वो नगमा गाएंगे। तो उसमें क्या था, उसमें दोनों का मिश्रण था। And I I don't know कि वो वायरल कैसे हो गया, मैं सच में बोल रही हूँ, वो बहुत ही स्पॉन्टेनियस था। हमने बस ऐसे ही, मैं इस, हम दोनों इस सोफे पे बैठ के हम दोनों ने किया, उधर कैमरा रख दिया और मैं बस ऐसे ही रियाज करके उठ के मैं और बाबा बैठे और हम हमने किया, शायद कितना लंबा होगा, two and half minutes, three minutes का वीडियो होगा वो, शायद उससे भी कम, लेकिन उसमें बस we just had a conversation through rhythms in ग्यारह मात्रा, बात किया उसमें और अच्छा एक बहुत सिंपल वीडियो बनाया और मैंने अपलोड कर दिया और लोगों को बहुत पसंद आ गया। शायद वो बेटी और बाबा के बीच में जो केमिस्ट्री था उसके वजह से भी, और थोड़ा जो हमने जो इम्प्रोवाइज किया उसके वजह से भी, और थोड़ा जो नगमा का जो लहरा जो हम गा भी रहे थे उसके वजह से भी, तो बहुत मजा आया। और अच्छा भी लगता है कि लोगों को ऐसे वीडियोस इतने अट्रैक्ट करते हैं। That's also very good thing that people are getting attracted. I am sure so many people don't even understand the language we are speaking, but it sounds attractive to them. तो हाँ, मजेदार था वो, uh, अच्छा लगा that people liked it so much.
चलिए वो वीडियो भी देखते हैं।
बिल्कुल। दिन तड़कट धन्ना तुन्ना कत्ता धन धन्ना धन धन्ना धन तड़कट धन्ना तुन्ना कत्ता धन धन्ना धन धन्ना धन तड़कट धन्ना तुन्ना कत्ता धन धन्ना धन धन्ना धन तड़कट धन्ना तुन्ना कत्ता धन धन्ना धन धन्ना तक तक ता ते ते ता क ता ते ते ता ते ते ता क ते धन धन्ना धन धन्ना ता ते ते ता क ता ते ते ता ता ते ते ता ते ते ता ता ते धन धन्ना धन धन्ना ता ता क ता ता क ता ते ते ता ता ते ते ता क ता ते धन धन्ना धन धन्ना ता ते ते ता ते ते ता ते ते ता क ता ते ते ता ता ते ते ता धन धन्ना धन धन्ना धन तड़कट धन्ना तुन्ना कत्ता धन धन्ना धन धन्ना धन तड़कट धन्ना तुन्ना कत्ता धन धन्ना धन धन्ना धन तड़कट धन्ना तुन्ना कत्ता धन धन्ना धन धन्ना धन तड़कट धन्ना तुन्ना कत्ता धन धन्ना धन धन्ना तकिट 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 ता ते ते तकिट ता ते ते ता धन धन्ना धन धन्ना तक तकिट ता ते ते तक तकिट ता ते धन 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 धन
तो जैसा मैंने कहा था कि कई लाख लोग इस वीडियो को देख चुके हैं अब तक, तो संभवतः हो सकता है इस इंटरव्यू से पहले आपने वीडियो देखा हो और सोचा हो कि आ, साबेरी कौन है या पंडित राजकुमार मिश्र कहाँ रहते हैं, उनके बारे में कोई जानकारी आपने हासिल करने की कोशिश की हो, तो ये इंटरव्यू देख लीजिए, इसमें आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। साबेरी, एक चीज और आप मुझे बताइए, आप आ, इंडिया में भी परफॉर्म करती हैं, इंडिया के बाहर भी परफॉर्म करती हैं। आ, जो व्यूअर्स हैं, जो लोग देखने आ रहे हैं, ठीक है, क्या कभी जब तैयार कर रहे होते हैं तो दिमाग में रखते हैं क्या कि ये प्रोग्राम मुझे चूंकि लंदन में परफॉर्म करना है तो मेरे सामने इस तरह के व्यूअर्स होंगे, उनकी ये पसंद होगी, इसलिए मुझे ये करना चाहिए, और ये प्रोग्राम मुझे कोलकाता में करना है या let's say Delhi में करना है, गंधर्व महाविद्यालय में करना है, वहां ऐसे ऐसे लोग आएंगे। क्या एक कलाकार के तौर पर आप अपने सामने बैठे दर्शकों के की चॉइस, उनकी समझ को ध्यान में रख के तैयारी करती हैं, या ये बंदिश तैयार की, ये बंदिश मुझे करनी है, यहां भी करूंगी वहां भी करूंगी?
हाँ, मैं अभी तक तो मैं नहीं करती ये, आ, बिल्कुल भी नहीं करती।
हम्म, हम्म।
I don't remember doing something like this. हाँ, मैं एक चीज जरूर करती हूँ कि कैसे प्रेजेंट करूंगी उसको शायद चेंज कर सकती हूँ। जैसे अगर मैं लंदन में परफॉर्म करूंगी, मैं बहुत ज्यादा एक्सप्लेनेशंस दूंगी, क्योंकि यहाँ के लोग शायद उतना कथक के बारे में ना जाने, परिमिल्लू क्या चीज होती है, कहाँ से उनका उसका बोल आता है उनको नहीं पता होगा, या परन के बोल पखावज से आते हैं ये उनको नहीं पता होगा। इंडिया में उतना उस वो नहीं करना होता है, वहाँ I can just perform and not have to speak as much और not give so much explanation. तो वो होता है प्रेजेंटेशन में डिफरेंस होता है जरूर। Uh, थोड़ा तीन ताल भी यहाँ पे समझा देना पड़ता है लोगों को कि ये सिक्सटीन बीट्स है, यहाँ फोर डिविजन्स होते हैं, एक एक डिवीजन में चार चार uh, मात्रा होता है। तो ऐसे अगर समझा देते हैं तो लोग they can also relate to what you are dancing. तो यहाँ वही डिफरेंस है। लेकिन कौन सा कॉम्पोजिशन नाच रही हूँ या कौन सा तत्कार नाच रही हूँ या कौन कौन सी ठुमरी पे मैं भाव कर रही हूँ, वो उतना मैं नहीं सोचती हूँ। मैं सिर्फ यही सोचती हूँ कि अगर मैं अपना डांस अच्छे से करूंगी तो सब लोगों को अच्छा लगेगा, रिगार्डलेस ऑफ my content.
If it's true your traditional Kathak, what I have learn, मैंने जो तालीम जो लिया है अपने गुरुओं से, वो अगर मैं प्रेजेंट कर सकती हूँ तो सबको अच्छा लगेगा। लेकिन हाँ, प्रेजेंटेशन मुझे दिमाग दिमाग में रखना पड़ता है। और सबसे बड़ी बात है language. I tell you a funny story actually. I had my first performance in Allahabad at Prayag Sangeet Samiti. और uh, हाँ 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 <laughs> तो उधर I that before that I had never spoken in Hindi in public ever. मतलब मुझे एक्चुअली बहुत शर्म आता था। And because my mother is Bengali and my father was also born in Kolkata, my mother was also born in Kolkata. So for me, Bengali is my mother language and the other one is English. I grew up here from five and a half years old, so English. तो मैं हमेशा सुनती रहती थी माँ बाबा स्टूडेंट्स के साथ हिंदी बोलते हैं, तो वो सबकॉन्शियसली आ गया थोड़ा हिंदी मेरे दिमाग में और मैं सीख गई। लेकिन किसी के सामने बोलने में बहुत मुझे झिझक होता था। तो that time my father told me that तुम इलाहाबाद जा रही हो, उधर तुम हिंदी में बात करना, बिकॉज वहाँ के ऑडियंस हिंदी पसंद करते हैं और इलाहाबाद का Hindi is very very wonderful Hindi, it sounds wonderful as well. तो बाबा ने बोला कि थोड़ा मैं तुम्हें बहुत नर्वस थी, मैं कैसे बात करूंगी। तो ये जो बातें होती है ना कि कहाँ आप परफॉर्म कर रहे हैं, अगर आपको लैंग्वेज आता है तो आप थोड़ा कोशिश कीजिए वहां पे वैसे कम्युनिकेट करने का। तो तब से मेरा शुरू हुआ थोड़ा हिंदी बात बात करना in Allahabad, in Delhi I would try, and I am also thankful for that, क्योंकि अभी मैं मेरी हिंदी ठीक ठाक है, मैं बोल लेती हूँ। तो because of dance I have been able to become fluent in Hindi and speak in Bengali when I'm in Kolkata and speak in English when I'm here. तो वो सब चीजें as an artist you need to keep in mind. How do you communicate with your audience? That's a very big thing. Yeah.
एक पोल खोल देता हूँ आपको, आप सब्सक्राइबर्स से आपकी जब इंटरव्यू शुरू होना वाला था उससे पहले Saberi ने कहा कि मुझे हिंदी थोड़ी थोड़ी आती है, लेकिन अभी तक तो मुझे लगता है कि जितनी हिंदी है बहुत अच्छी हिंदी है, इतनी अच्छी बोलने, इतनी हिंदी से बहुत अच्छा काम चल सकता है, बल्कि काम दौड़ सकता है। मुझे दोनों जगहों के जो दर्शक हैं जो कथक को देखने आते हैं, उनमें क्या कोई फर्क आपको लगता है? एक फर्क तो आपने बताया कि अगर आप लंदन में कर रही हैं तो संभवतः आप थोड़ा एलिबरेट करती हैं कि आप क्या कर रही हैं, उन्हें बताती हैं ताकि वो उससे खुद को रिलेट कर पाए। भारत में निश्चित तौर पे आप ऐसा नहीं करती क्योंकि भारत में लोग जो देखने आ रहे हैं उनको बेसिक एक समझ है कि हाँ ये कथक है, शास्त्रीय नृत्य है, इसमें इसकी ये विशेषता होती है, इसका ये विषय वस्तु होता है, इसमें ये इंस्ट्रूमेंट होते हैं। लेकिन एक आर्टिस्ट के तौर पर आपको कोई फर्क लगता है कि ये ये यहाँ का दर्शक है, ये बाहर का दर्शक है, या ये लंदन की ही बात नहीं कर रहा हूँ, भारत के बाहर कहीं भी, भारत के दर्शक और भारत के बाहर के जो दर्शक हैं उसमें कभी कोई फर्क आपको लगा?
Hmm. एक्चुअली बहुत फर्क है, बिकॉज uh, मैं पहले भारत की बात करूंगी। इंडिया में क्या होता है कि जहाँ जहाँ पे मैंने परफॉर्म किया है यूजुअली वो फेस्टिवल्स होते हैं जहाँ पे बहुत सारे uh, गुणी कलाकार भी होते हैं आपके ऑडियंस में। तो यूजुअली क्या होता है कि आप वहाँ जाते हैं नोइंग, जैसे आपने बोला कि इन लोगों को कुछ ना कुछ तो इन्फॉर्मेशन है मेरे आर्ट फॉर्म के बारे में। जो फ्रंट रो में बैठे हैं उनको तो बहुत ही इन्फॉर्मेशन होगा क्योंकि ये खुद कलाकार है। तो आप वहाँ एक डिफरेंट एटीट्यूड लेके जाते हैं कि मुझे I have to, I be completely honest, I have to prove myself, and as a young artist you go with that thought because you are trying to make a mark in this field. You go with that thought कि मुझे अपने आप को प्रूव करना है दैट कि मैं बहुत अच्छी डांसर हूँ, I am a good performer. तो एटीट्यूड अलग होता है। और लोग वहाँ पे, मैं एक बात बोलना चाहूँगी, Kolkata specially, Kolkata is a very very critical audience, very critical audience. India generally as well, but Kolkata specifically मुझे लगता है, शायद मैं कोलकाता में बॉर्न हुई हूँ इसीलिए शायद मुझे लगता है, but Kolkata is a very very critical and difficult audience to impress. वो आपके लिए कभी भी कहीं भी ताली नहीं बजा देंगे। आपने शायद कुछ किया, आपको लगा आप बहुत, आपने बहुत अच्छा किया, लोग एकदम साइलेंस में कुछ रिएक्शन ही नहीं है, लेकिन फिर आपको बाद में कॉन्सर्ट के बाद आपको ऐसे आके प्रेज करेंगे जो आपको दिखाई नहीं कॉन्सर्ट के वक्त। तो that's a very difficult thing to manage कि आप परफॉर्मेंस करते करते आप सोच रहे हैं यार किसी को पसंद नहीं आ रहा है क्या, ये जो आता है ना, that's a very difficult thing. At the same time it's fun also, क्योंकि uh, सामने जो लोग बैठे होते हैं, आप कुछ कॉम्पोजिशन बोल रहे हैं, सम पे आके आप, आप आए सम पे और सामने लोग भी आए आपके साथ सम पे, उसका भी एक और मजा होता है। तो that's India. In the UK and abroad as well, other places, here people's minds are very open. They come with a completely clean slate. उनका कुछ प्रीकंसेप्शन नहीं है, कुछ नहीं है, वो सिर्फ आपको देखने के लिए आ रहे हैं। And as an artist that's very freeing. आपको कुछ सोचना नहीं पड़ता है, आप सिर्फ सोचते हैं कि आज मुझे बहुत अच्छा परफॉर्म करना है। आप जाते हैं, आप अपना परफॉर्मेंस देते हैं, and people are very open, they will take you on face value कि आप जो आपका आज दिख रहा है वो वही आपका सुनेंगे, देखेंगे, and if they like it they like it, if they don't like it they don't like it. There is no pressure at all इधर, मुझे ऐसा लगता है। और यहाँ पे लोग they are very open to seeing and watching new and hearing new things. That's a very big thing. इधर अगर आप कुछ एक्सपेरिमेंटल करेंगे, experimental in the sense, I always believe in experiment within my Kathak grammar. That's me personally. I like doing that. Uh, I like doing traditional Kathak, but experiments within that. अगर आप कुछ एक्सपेरिमेंट करना चाहते हैं तो यहाँ पे लोग they will take it with their arms open. India में आपका कुछ क्रिटिसिज्म भी मिल सकता है कि क्यों एक्सपेरिमेंट किया, क्या था वो। तो this thing, people are very very open here, very open minded. That's a very big positive. Uh, अगर किसी ने कथक नहीं देखा है in their lives, they will still come and watch you. But in India I have seen के थोड़े लोगों ने uh, ये मैंने कभी देखा नहीं है, मुझे नहीं जाना, नहीं देखना है। तो ये जो चीज है, that that's a difference.
ये बताइए कि डांस से शुरुआत की थी, फिर वो हमने क्लिप भी देखी आपके और बाबा के जुगलबंदी की, लेकिन गाने वाली बात तो भी रही गई, आप तो बाकायदा गाना गाती भी हैं, तो कुछ गाने में भी सुनाइए हमारे सब्सक्राइबर्स को और हम लोगों को।
जी। जी, मैं एक्चुअली एक वीडियो दिखाना चाहूंगी जिसमें मैं आ, आ, गाना भी गा रही हूँ और थोड़ा भाव भी भाव भी दिखा रही हूँ उसमें। एक ठुमरी है, आ, तो उसका मैं दिखाना चाहूंगी। ये तो पूरा क्रेडिट मेरी माँ को जाता है, क्योंकि जैसे मैंने पहले बोला, singing actually was the thing I was literally connected to, because when I was in her tummy she would sing, तो उसका vibration I could feel when I was inside, so उसका कनेक्शन तो कुछ और ही है। तो uh, मैं ये दिखाना चाहूंगी और एक एक बात भी बोलना चाहूंगी कि uh, पहले मेरे साथ कथक में जो होता है, you have a vocalist who sings with you. एक बहुत मजेदार बात हुआ कि uh, मैं क्या करती थी पहले, जो मेरे साथ गाते थे मैं उनको बोलती थी आपके गाने के पहले मैं थोड़ा गाऊंगी और फिर मैं जब भाव करूंगी आप मेरे साथ गाइएगा, ऐसा होता था स्टेज पे। फिर I went to a kathak marathon in in Siliguri, West Bengal, organized by uh, a very, very uh, wonderful um, tabla player with dance, his name is Shri Shubir Thakur, who also plays with me a lot. तो वो उधर ऑर्गेनाइज करते हैं ये। उधर सुबह दस बजे से रात दस बजे तक सिर्फ कथक होता है, सिर्फ कथक होता है सुबह से रात तक, ग्रुप्स, इंडिविजुअल परफॉर्मेंसेस, डुएट्स, ये सब। तो मेरा था, और everybody gets, because it's a marathon, everybody gets fifteen twenty minutes at max. Marathon होता रहता है, एक के बाद एक, एक के बाद एक। तो मेरा जब टर्न आया तो मेरा जो होता है कॉन्सर्ट में होता रहता है कि किसी ने थोड़ा ज्यादा टाइम लिया तो नेक्स्ट पर्सन का कम हो गया, ऐसा होता है। तो मेरा जब टर्न आया, he told me that you you have, you know, I think he said thirteen और फोर्टीन मिनट्स। तो मैंने सोचा मैं क्या करूँ तेरह चौदह मिनट में, मैं क्या कर सकती हूँ। तो मैंने मेरे वोकलिस्ट को बोला, वो भी सुबह से गा रहे थे बहुत सारे कथक डांसर्स के साथ, मैंने बोला आप रेस्ट लीजिए, तब मैं अपना खुद का पढ़ंत मैं खुद करती हूँ, मैं एक माइक लेती हूँ, खुद का पढ़ंत डांस करते करते खुद का पढ़ंत करती हूँ। तो मेरे पास वो माइक वैसे भी था, तो मैंने बोला आप आप रेस्ट ले लीजिए, आपने सुबह से आप गा रहे हैं, मैं आज खुद गा लूंगी। तो वो लोग मुझे मुझे बोले कि आप खुद कैसे गाओगे, अब तो नाचोगी अभी। तो मैंने बोला नहीं, मैं तो सिर्फ वंदना नाचूंगी, तो वंदना के साथ मैं गा भी लूंगी। तो मैंने I think I had done Vishnu Vandana and I started that program by singing and dancing at the same time on stage. और उसके बहुत सारे बेनिफिट्स है। वन, आप मतलब गाना सीखने का तो बेनिफिट तो ये है ही कि आपको एक सुर का सेंस होता है, हो जाता है। सेकंड ये है कि आपका जो भाव के साथ जो संगीत का जो कनेक्शन वो हो जाता है। Third, as a dancer I would say, and I keep saying this to everyone who I speak to as a dancer, आपका स्टेमिना बहुत बढ़ जाता है इससे।
because you're when you're dancing you're anyways breathing a lot. उसके ऊपर से आप बोल भी बोल रहे हो, आप गाना भी गा रहे हो, उसका अगर आप रियाज करोगे आपका स्टैमिना मतलब it will be amazing and I have benefited from that. My stamina has reached new heights because I have started doing this, because I've started doing padhant and gana together. तो uh, मैं उसका क्लिप दिखाना चाहूंगी। Uh, तो I would like to thank my mother and my father. My father was the first person who said to me कि अच्छा ये कॉन्सर्ट में तुम uh, पढ़ंत में किसी को uh, किसी को नहीं ले रही हो ना, कोई बात नहीं, खुद का पढ़ंत खुद करो। तो he used to make me do riyaz like that. एक कॉम्पोजिशन को 50 times you repeat and every time you shout the bols while you're dancing them, but it shouldn't affect your dance. तो उससे मेरा स्टैमिना बढ़ गया और उससे मेरा जो खुद पे जो आत्मनिर्भरता होता है ना, that you don't need too many artists on stage, you are a package in itself, that confidence comes. So हाँ, that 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 has been a big development in my career especially.
और मुझे लगता है कि कंसंट्रेशन भी बहुत जबरदस्त उससे आपका, आपके अंदर आया होगा, मतलब स्टेमिना के साथ साथ, चूंकि आ, आ, जो, जो आगे बैठी रो में लोग होते हैं ना, वो अगर एक सुर भी इतना सा भी ऊपर नीचे हो तो वैसे घूर के देखते हैं और फिर वो तुरंत याद दिलाते हैं कि ग्यारहवीं पीढ़ी की कलाकार हैं, तो बहुत रिस्क होता है। खैर वो क्लिप देख लेते हैं।
जी बिल्कुल।
शान्ताकारं भुजग शयनं शान्ताकारं भुजग शयनं पद्मनाभं सुरेशं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगन सदृशं विश्वाधारं गगन सदृशं मेघवर्णं शुभाङ्गम्। मेघवर्णं शुभाङ्गम्। लक्ष्मीकान्तं कमलनयनम्। लक्ष्मीकान्तं कमलनयनम्। योगिवी ध्यानगम्यम्। योगिवी ध्यानगम्यम्। वन्दे विष्णु भवभय हरणम्। वन्दे विष्णु भवभय हरणम्। सर्वलोकैकनाथं। सर्वलोकैकनाथं। सर्वलोकैक नाथम्।
चलिए, तो जैसा हमने कहा था कि आ, Saberi से बातचीत के दौरान हम आ, हमने उनका नृत्य पक्ष देखा, हमने उनकी जुगलबंदी भी देख ली, हमने उनका गायन पक्ष भी देख लिया। और अब ये जो इंटरव्यू का आखिरी सवाल है वो एक और, आ, मैं तो क्रिकेट जर्नलिस्ट हूँ वैसे, तो म्यूजिक का तो शौक है मुझे, तो एक और बाउंसर मारते हैं इनको, देखते हैं क्या होता है। Saberi, मुझे ये बताइए कि वो कौन सी डांट अभी तक हमेशा याद है और वो कौन सी तारीफ, सबसे बड़ा कॉम्प्लीमेंट जो अभी तक याद हो?
और अगर पिटाई हुई तो हो कभी बचपन में तो वो भी ईमानदारी से बता दीजिएगा।
हाँ, पिटाई तो हुई है, डेफिनेटली हुई है, uh, बाबा से ही हुई है actually, mainly from my dad, because he was the one who used to make me do riyaz most. और कुछ भी मतलब वो मुझे तत्कार करवाते थे तो थोड़ा भी अगर साउंड में कमी हो गया या energy is lacking, he would just hit me, you know, that was always there. Um, but I think that think biggest is, uh, again my father. It's, it's, it's ongoing. It never really ends. That is a ongoing thing. I, I don't think you can ever say कि मुझे ये डांट याद है. Uh, I, I can only tell you that it has always been about, um, not doing enough of something. So not being involved enough in your music or not being involved enough in your dance. It has been because of that. Or because in a, in a concert, I have done something, I've made a mistake. Mistake के वजह से डांट नहीं पड़ा. It was, the डांट was because that mistake was silly. और वो mistake होना नहीं चाहिए था. And that mistake happened because involvement was less. So if, if it's an, if it's a mistake जो spontaneous नहीं हो गया, मैंने कुछ नया try किया, वो mistake हो गया, he will not tell me off because of that. He will tell me off because the mistake I made was big, very clearly because of a lack of involvement. तो वो डांट हमेशा याद रहता है. ट्राई करती हूँ, अभी भी वो मिस्टेक होता है, ऐसा नहीं है कि नहीं होता है, but you know those, uh, scoldings are important. And, uh, compliment, one compliment, I think, uh, if my dad or my dadi or my mother says to me आज बहुत अच्छा परफॉर्मेंस हुआ, तो then that's the biggest compliment to me, because मेरी दादी ज्यादा बोलती ही नहीं है. आफ्टर माय परफॉर्मेंसेस वो ज्यादा बोलती ही नहीं है. उसको अगर किस कोई और भी पूछ ले उसको कि आज तो आपके पोती ने बहुत अच्छा नाचा, कैसा, हाँ अच्छा था, इतना ही। अगर उससे ज्यादा बोल दिया मतलब today I danced exceptionally well, मतलब अगर बोल दिया कि हाँ बहुत अच्छा था, ये तुमने बहुत अच्छा नाचा, मतलब that's like बहुत ही अच्छा हुआ है कॉन्सर्ट। और बाबा भी अगर बाबा ने बोल दिया कि आज तुम्हारा बेस्ट था, मतलब I have only improved, I have not, I have not gone the other way. That, and I think, I don't know who had said, uh, I can't remember who, I have to remember, but somebody had said to me that, um, मैं, मेरा डांस बिल्कुल अलग है सबसे. Whenever somebody says to me that my dance is alag, that is a very big compliment to me. Uh, because they feel that they have seen something different. I have done something different in their minds. So that is a very important thing. But they also say that it's traditional, it's pure, you haven't gone on to another track, but it's different. So that's a very big, big compliment for me. If I can keep doing that, that will be really good.
Raaggiri की तरफ से तो यही शुभकामनाएं हैं कि आपको इस तरह के ढेर सारे कॉम्प्लीमेंट मिलते रहें और वो जो डांट है वो डांट भी मिलती रहे, क्योंकि वो हमारे यहाँ दरअसल क्या है कि जो माँ बाप होते हैं ना, माँ बाप, बाबा दादी, नाना नानी, वो बच्चों की तारीफ करने में थोड़ा कंजूस रहते हैं। उनको लगता है कि तारीफ ज्यादा कर दी कहीं मुंह पे तो कहीं बच्चा बिगड़ ना जाए, तो उनको ये लगता होगा, इसीलिए वो थोड़ा बहुत। एक बार मैं इसी सीरीज में हरिहरन साहब का इंटरव्यू कर रहा था, तो मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा आपकी माँ तारीफ करती थी? तो बोले वो वो सिर्फ ऐसे मुंह हिला देती थी, उसी में लग जाता था कि हाँ आज कुछ अच्छा किया है तो ही हम मुंह भी हिलाए, वरना उनका मुंह भी नहीं हिलता था।
हाँ,
<laughs> तो ये वैसे ही है।
वही, वही, exactly.
बहुत सारी शुभकामनाएं, बहुत सारा आपको आ, हमारे जो सब्सक्राइबर्स हैं उनकी तरफ से प्यार, शुभकामनाएं।
Thank you.
खूब अच्छा डांस करिए और जो और पहलू हैं आपके कला के, गायन और जुगलबंदियां, नई नई सोच और एक अलग कलाकार का जो टैग चाहिए, मुझे लगता है उसमें एक थिंकिंग आर्टिस्ट भी मैं जोड़ देता हूं कि थिंकिंग आर्टिस्ट का एक टैग आपके साथ रहे कि क्यों कर रहे हैं ये पहले पता होना चाहिए।
Thank thank
डांस तो कर रहे हैं, कथक तो कर रहे हैं, लेकिन क्यों कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, किसके लिए कर रहे हैं, ये सारी सोच आपके अंदर और ज्यादा मजबूती से डेवलप हो। एक बार फिर से बहुत सारी शुभकामनाएं, बहुत बहुत धन्यवाद।
thank बहुत शुक्रिया आपका भी मुझे बुलाने के लिए। Thank you so much for having me. Thank you.
Bye bye.